Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, ये इस ड्रामे का सेकेंड लास्ट पार्ट है और ये ड्रामा जल्द ही ख़त्म होने वाला है। तो मैं आप लोगों से सजेशन चाहती हूँ, तो प्लीज़ आप लोग मुझे comment करके ज़रूर बताना कि मुझे कौन सा ड्रामा या मूवी नेक्स्ट एक्सप्लेन करना चाहिए। तो चलो एक्सप्लेनेशन शुरू करें। पार्ट स्टार्ट होता है, वो बोलती है कि मैं तुम्हें डराना नहीं चाहती, पर लिंगचन अचानक से गायब हो गया। तो ऑरेंज बोलती है मैं लिंचन को नहीं जानती। तो वो लड़की बोलती है मैं तुम्हें सिर्फ दस मिनट देती हूँ। उसके बाद ये सीन यहीं कट हो जाता है। अगले सीन में जियायू चेंगमू को सी ऑफ करने आई होती है। जियायू चेंगमू से अपना ख्याल रखने को कहती है तो चेंगमू बोलता है ठीक है। इसके बाद वो वहाँ से चला जाता है। उसके जाने के बाद जियायू ऑरेंज को कॉल करती है, बट वो उसका फ़ोन नहीं उठाती। फिर वो गाड़ी में आकर बैठ जाती है और फिर वो वहाँ से चले जाते हैं। तभी हम वहाँ एक सस्पिशियस आदमी को देखते हैं जिसका चेहरा रिवील नहीं किया जाता और ये सीन यहीं कट हो जाता है। अगले सीन में जियायू बहुत सैड होती है तो लिंजियान उससे बोलता है तुम किसी और के बारे में सोचो, इसके लिए मैं तुम्हें कभी अलाउ नहीं करूँगा, तुम सिर्फ मेरे बारे में सोच सकती हो। उसके बाद जियायू स्माइल करने लगती है। फिर वो एक बेंच पर बैठते हैं जहां लिनजियान जियायू से पूछता है कि क्या अब तुम अच्छा महसूस कर रही हो। तो जियायू बोलती है कि मेरी सबसे बड़ी विश अब ये है कि तुम्हारी आंखें जल्द ही ठीक हो जाए। तो लिनजियान उसे हग कर लेता है। नेक्स्ट सीन में ऑरेंज को टॉर्चर किया जा रहा होता है। तभी वहाँ लिंगचन आ जाता है। तब जाके हम जान पाते हैं कि ये लड़की लिनचेन की एक्स गर्लफ्रेंड है जो उससे बदला लेना चाह रही होती है। तो लिंगचन बोलता है तुम्हें मुझसे काम है तो ऑरेंज को छोड़ दो। तो उसकी एक्स बोलती है तो तुम अपनी लवर को बचाना चाहते हो, और लिंगचैन से पूछती है कि क्या ये तुम्हारी कोई फ़ैन है। तो लिंगचैन को गुस्सा आ जाता है तो वो सबको अकेले ही पीट देता है और फिर ऑरेंज को वहाँ से लेकर चला जाता है। अगले सीन में हम देखते हैं लिंगचैन ऑरेंज को बेड पे लिटाता है तो वो देखता है कि ऑरेंज नींद में बड़बड़ा रही होती है। तो लिंगचैन उसके करीब जाता है ताकि वो सुन सके कि वो क्या बड़बड़ा रही है। तो ऑरेंज उसके कान को काट लेती है।
नेक्स्ट सीन में सेक्रेटरी ली लिनजियान को बताते हैं कि जियायू के पापा ने साइन किए थे और हम जैसे भी इन्वेस्टिगेशन कर ले फिर भी हमें फ्रॉड ही माना जाएगा और अगर हमने इस मैटर को अच्छे से हैंडल नहीं किया तो जियायू को जेल भी हो सकती है। तो लिनजियान गुस्से में बोलता है, जाओ जाकर पता लगाओ ये किसने किया है। तभी उसे फ़ोन आता है कि जियायू हॉस्पिटल में है। तो लिनजियान भागा भागा जियायू के पास जाता है, जहां डॉक्टर उसे बताते हैं कि जियायू अब ठीक है पर उसे आराम की ज़रूरत है। अगले सीन में लिनजियान को वॉइस रिकॉर्डिंग मिलती है जिसमें बोला जा रहा होता है कि तुम जानते हो मैं कौन हूँ, हम बस अपना काम कर रहे हैं और ये वार्निंग है। ये सीन यहीं कट हो जाता है। यहाँ से सीन शिफ्ट होकर ऑरेंज पे आता है जिसकी नींद खुलती है तो वो लिंगचैन को वहाँ देखकर डर जाती है। फिर लिंगचैन की नींद खुलती है तो ऑरेंज उससे दूर जाने लगती है और लिंगचैन से बोलती है, मैं एक साधारण लड़की हूँ और तुम मुझसे दूर रहो, तुमने और कितने झूठ बोले हैं। तो लिंगचैन बोलता है, मैंने तुम्हें नहीं बताया क्योंकि तुम मिडनाइट को पसंद नहीं करती हो, और ऑरेंज को गले लगा लेता है और ऑरेंज को गले लगा कर बोलता है, तुम मेरे दिल की आवाज़ क्यों नहीं सुनती हो। तो ऑरेंज उसे धक्का देकर वहाँ से जाने लगती है। तो लिंगचैन के दिल में दर्द होने लगता है। तो ऑरेंज उसके पास जाती है और उससे पूछती है कि क्या उसे दर्द हो रहा है। तो लिंगचैन बोलता है हाँ। उसके बाद वो ऑरेंज को गले लगा लेता है। सीन शिफ्ट होकर किन पे आता है, जहां वो एक आदमी से बोल रही होती है कि ये मैं तुम पे छोड़ती हूँ हान युआन। तो हान युआन बोलता है मैं अपना बेस्ट करूँगा। फिर वो वहाँ से चला जाता है और हम किन के पास एक फ़ाइल को देखते हैं।
ये सीन यहीं कट हो जाता है। अगले सीन में जियायू लिनजियान से बोल रही होती है कि ऑरेंज ने मेरे मैसेजेस का दो दिनों से कोई रिप्लाई नहीं दिया है और टेंशन लेने लगती है। तो लिनजियान उससे कहता है कि वो शायद लिंगचेन के साथ होगी। तो जियायू लिंगचेन को कॉल करती है और उससे पूछती है कि क्या ऑरेंज तुम्हारे साथ है। तो दूसरी तरफ से ऑरेंज बोलती है कि मैं ठीक हूँ, तुम मेरे लिए परेशान मत हो। तो जियायू पूछती है तुम दोनों कल साथ ही थे, और उनसे पूछती है कि तुम लोग कहाँ हो, मैं वहाँ आ रही हूँ। तो लिंगचेन उसे मना करने लगता है वहाँ आने से। तो ऑरेंज फ़ोन छीन लेती है और जियायू से बोलती है तुम मेरी चिंता मत करो, मैं ठीक हूँ। और इधर उसने लिंगचेन का मुंह भी बंद किया होता है और फिर वो जियायू से बोलती है मैं तुमसे बाद में मिलूंगी। फिर जियायू फ़ोन कट कर देती है। तो लिन जियान उससे बोलता है कि तुम उन्हें अकेला छोड़ दो।
और उसे बोलता है, तुम्हारे पास टाइम नहीं है मुझे देखने का। तो जियायु मन में बोलती है, मैं इसी की वजह से परेशान हूँ। नेक्स्ट सीन में ऑरेंज लिंग चैन की चोट पे दवा लगा रही होती है। फिर वो दोनों प्यार से एक दूसरे को देखने लगते हैं। ये सीन यहीं कट हो जाता है। अगले सीन में जियायु डॉक्टर के पास होती है, जहां डॉक्टर कहते हैं कि लिन जियान की आंखें पूरी तरह से ठीक हो सकती है। तो जियायु बहुत खुश हो जाती है। वो दोनों बात कर ही रहे होते हैं कि तभी वहाँ किन आ जाती है और जियायु से बोलती है, मैं हेल्प करूँगी लिन जियान की आंखों की रिकवरी के लिए। तो जियायु उससे पूछती है कि तुम इतनी अच्छी हो क्या? तो किन बोलती है, मैं हेल्प करूँगी पर मेरी एक शर्त है। तो जियायु उससे पूछती है कि क्या है वो शर्त? तो किन जियायु के पास आकर उसके कानों में कुछ कहती है, पर वो बात हमें नहीं सुनाई जाती है। उसके बाद किन कहती है, अगर तुम मेरी बात मानो तो मैं उसकी आंखें ठीक करने में हेल्प कर सकती हूँ। और फिर वो जियायु को वही फाइल देती है जिसे हमने कुछ टाइम पहले के सीन में देखा था, जो कि किन की शर्त के एग्रीमेंट पेपर्स होते हैं। उसके बाद वो जियायु से कहती है, इस बारे में लिनजियान को मत बताना, ये हमारा एक छोटा सा सीक्रेट है। और फिर वो वहाँ से चली जाती है। अगले सीन में लिन जियान जियायु से बोल रहा होता है कि तुम चिंता मत करो, कल की सर्जरी सक्सेसफुल होगी और उसके बाद तुम्हें मेरे साथ रहना होगा हमेशा। तो जियायु सैड हो जाती है। फिर हमें एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहां किन लिनजियान के पास आती है और उससे बोलती है, मुझे एक रास्ता मिला है तुम्हारी आंखों को ठीक करने का। यही फ्लैशबैक खत्म हो जाता है। उसके बाद प्रेजेंट में लिन जियान जियायु से बोलता है, मुझे लगा था तुम्हें कभी नहीं देख पाऊंगा मैं, पर दिनहान ने इसे पॉसिबल करा है। फिर वो बोलता है, जब मेरी आंखें ठीक हो जाएंगी तब हम शादी कर लेंगे। तो जियायु बोलती है, ठीक है। फिर लिन जियान उससे बोलता है, तुम्हारे गले में जो नेकलेस है वो लिन फैमिली की बहू के लिए है और जब तुमने इसे पहना है तो तुम अब अपना फैसला नहीं बदल सकती हो। तो जियायु बोलती है, कल तुम्हारी सर्जरी के बाद मैं वो पहली होंगी जिसे तुम सबसे पहले देखोगे। और बोलती है, मैं चाहती हूँ कि तुम मेरे चेहरे को बहुत अच्छे से देखो। यहाँ से सीन शिफ्ट होकर सेक्रेटरी ली पे आता है, जिन्हें लिंजियान कॉल करके बोलता है, ओरिजिनल प्लान के अकॉर्डिंग काम करना है। ये सीन यहीं कट हो जाता है।
अगले सीन में जियायू अपने कमरे में बैठकर रो रही होती है और लिनजियान के साथ बिताए टाइम को याद कर रही होती है। फिर वो अपने आंसू पोंछकर लिनजियान के लिए एक लेटर लिखती है और उसके दिए नेकलेस को भी उतार कर लेटर के साथ ही रख देती है। दूसरी तरफ ऑपरेशन थिएटर के बाहर किन, लिन चैन और ऑरेंज वेट कर रहे होते हैं ऑपरेशन ख़त्म होने का। अगले सीन में जियायो अपने सामान के साथ लिनजियान के घर को छोड़कर जा रही होती है तो उसे याद आने लगता है फिर से लिनजियान के साथ बिताया हुआ पल। फिर वो बाय लिनजियान बोलकर वहाँ से चली जाती है। इसी के साथ इस पार्ट की एक्सप्लेनेशन यहीं एंड होती है। Thanks for watching.